असलाम अलीकूम मैं हूँ एमन शाल और आप देख रहे हैं modern technology आज हम MS word collector स्टार्ट करेंगे सबसे पहले हम देखते हैं कि इसको open कैसे किया जाता है आपने आना यहां नीचे search bar में और टाइप करना है यहां पर win word w-i-n-w-o-r-d win word आप इस पी क्लिक करेंगे तो यह सामने उपर आ जाएगा आप इस पी क्लिक करके भी open कर सकते हैं इसके इलावा अगर आप अपने keyboard से इंटर प्रस करेंगे तो अभी यह software open हो जाएगा अगर आप इसको further close करके एक और method से open करना चाहें तो आप दूसरे method से भी open कर सकते हैं आप अपने इसको close करती हूँ आपने क्लिक करना है यहां विंडो के साइन पे start बतन पे अब इस पी क्लिक करेंगे यहां पर आपके computer में जितने भी software और programs मुझूद हैं वो यहां पर सब शू हो जाएंगे अपने यहां से MS Word को open करना है मैं यहां पर MS Office पर क्लिक करूँगी और यहां पर आप देखें MS Word 2013 इस पर आप जैसे double क्लिक करेंगे तो यह MS Word आपके सामने open है जाएगा आज हम सबसे पहले जानेंगे इसका interface क्या है पाइल को कैसे save किया जाता है ओपन कैसे किया जाता है सबसे पहले हम इसका interface समझते हैं हम यहां पर blank document open कर लेते हैं सबसे पहले हम इसका interface समझते हैं सबसे उपर यह जो पटी आ रही है यहां लिखा हुआ है document word document to word बेसकर इसको बोलते हैं टाइटर बार ठीक है नेक्स्ट हम उसके नीचे छोटी सी पटी के जरीए जिसके उपर home, insert, design, page layout लिखा हुआ है इस पूरी बार को हम बुलते है потреб. खंग है आप किसी भी menu पर क्लेक करते हैं जासे कि file home, insert वोगर अःतला किसी भी menu पर क्लेक करेंगे जैसे आप home पर क्लेक करेंगे, insert पर क्लेक करेंगे, design पर क्लेक करेंगे तो जो भी ये नीचे information आती है इस information को बोला जाता है ribbon bar इसके नीचे ये जो white सा page आ रहा है जो working area इसका नाम होता है इसको page बोलते है ठीक है और इसके लावा last में भी एक पट्टी आपको शो हो रही होगी इसको last में पट्टी आ रही है इसको बोलते है status bar अज हमने interface के बाद जो साथ से पहला काम हमने सीखना है वो है MS Word के अंदर जो home menu हमने सीखना है ठीक है ये जो आप देख रहे हैं समने home menu ये home menu है हमने आज ये सीखना है home menu को बतालब आपने ये याद रखना है कि इसमें आपने सारा काम जो करना है वो करना है selective text के ऊपर ठीक है आपने यहां सारा काम करना है selective text के ऊपर यहां पर आग के आप हूद type भी कर सकते हैं और selective और manual दोनों पर यहां पर work कर सकते हैं हमें Microsoft ने एक formula दिया है आपने यहां पर लिखना है और जितने भी आपको paragraph चाहिए एक चाहिए दो चाहिए तीन या चार आप वो लिखेंगे मैं यहां पर तीन लिखेंगे ठीक है और bracket मैं close कर दूँगी अब मैंने करना है यहां पर इंटर मैंने इंटर किया यह देखें तीन पर ग्राफ यहां पर आ चुके हैं मैं आपको दुबारा करके बता देती हूँ पहले मैं इसको कंट्रोल ए से सबको यह पुरा सेलेक्ट करूंगी और इसको डिलीट कर दूँगी ठीक है मैं दुबारा आपको करके बताती हूँ तो एक दुफा वेरिख़ाइ कर लेते हैं यहां पर आपने लिखना है इक कर निशान डालना उसके बाद आपने लिखना है A-A-A-N-D-E-A, और मैं यहां पर स्टार्ट करनी है ब्रैके चितने आपको पो प्रिग्राफ के यह आपनी लिख देनने हैं मैं आपते धो लिख देती हूँ और, मैं कर देती हूं इसको फित्रो men we are. यह माइक्रोसॉफ्ट की दरह से एक फार्मूला है ठीक है आप इस तरह टाइप करके यहां पर लेकर आ सकते हैं अब आप इस फाइल को सेफ करना चाहते हैं तो आपने इसको सेफ करना है आपने लेफ्ट साइब पर तो पर देखें लिखा आ रहा है ओफिस बटन इस पर क्लि करना है यां आप 他ルि सेफ करना चाहते हैं वैं यहां पर टांकोंट के लेती हूं यह वीदियो को इस सरी इस डांकोमेंट नाम करणे यहां आपए बरूच की मैं आote मैं यूंसरी आप से लिख दो यू और इस वाइल को मैं यहां पर से vivid लेती हूं औरत इस वाईल को मैं क्लोज कर देती हूं वही फाइल अगर मैं दुबारा ओपन करना चाहूं तो मैं कैसे करूंगी स्वाइब को दुबारा ओपन करना है यहां पर मैं लिखती हूं विन वर्ड ठीक है और इस पर क्लिक कर देती हूं मैं । आप अच्ना करते हैं अब हम अगर वही फाइल ओपन करना चाहि तो हम कैसे करेंगे से अंब जा यहां लिकुश करेंगे और हम आपके सामने अपन हुआ हो आपन पर क्लिक करेंगे फाइल यहां आपके समिश्व हो रही है, आम इस पर किलिक करेंगे, तो हमारी फाइल यह दुबारा यह पर ओपन हो जाएगी, कोई प्रिवेस फाइल जिसको हमने एडिट करना है, उसको हम इस परिके से ओपन कर सकते हैं, यह एक मैधड था, इसके लगा हम दूसा मैधड भी सरन सरे सकते हैं, अगर आप को पता है, कि आपने फाइल कि से पर सेफ की है, तो आपने सिंपली उस देगा पर जाना है, यह नहीं के आपने दॉकम्मेंस में जाना है, तो हम आपने अपने छाए फाइल, को कि सरने फाइलब कर सकते हैं, जाकते हैंית Each přs बिल्कुल बेसिक चीज़ें सीखी है कि तरह लाना है हमने फॉल को सेफ किस तरह करना है और इसको रियोपन किस तरह करना है अगर आपको इस लेक्चर में किसी बी चीज की समझ नहीं आई तो आप मिशसे कॉंटैक्ट कर सकते हैं और कुछ भी पूछ सकते हैं तो विवर्स आ झाल झाल झाल